हेलो एवरीवन, आज का जो मेरा सेशन है वो CUET exam के नोटिफिकेशन को लेकर है। हाल ही में CUET ने अपना प्रेस रिलीज किया जिसके तहत 2024 का एकेडमिक कैलेंडर को डिक्लेयर किया, यानी एक एग्जाम डेट बताई गई है जिसमें यूजी और पीजी दोनों के लिए है। तो ये सेशंस आप सबके लिए इंपॉर्टेंट है। क्या-क्या चीजें बताई गई हैं, कब कब यूजी के एग्जाम्स होंगे और कब पीजी के एग्जाम्स होंगे, मैं आपको बताना चाहूंगा। और जो भी मैं बातें आपको बता रहा हूं ये सारी nda की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आपको मिलेगी। तो सबसे पहले मैं बात करता हूं, अगर आपने ध्यान दिया हो तो अभी ये प्रेस रिलीज आई थी जिसमें कि ज्वाइंट एंट्रेंस टेस्ट जेईई का फेज 1 और फेज 2 का एग्जाम डेट दिया हुआ है। नीट मतलब मेडिकल के लिए, कॉमन यूनिवर्सिटी एग्जाम जो, अ, बाकी की यूनिवर्सिटीज हैं उनके लिए, प्लस पीजी प्रोग्राम और यूजी नेट के लिए, यूजीसी नेट के लिए इन्होंने डेट डिक्लेयर करी हुई है। तो मैं आपको डिटेल में बताता हूं, पर आप ध्यान रखिएगा जो मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूं ये एकेडमिक कैलेंडर 24-25 के लिए है। और इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसकी ऑफिशियल वेबसाइट जो है वो W W W dot N T A dot A C dot in, यहां पर आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे तो आपको डिटेल इंफॉर्मेशन मिलेगी। क्योंकि CUET में चाहे यूजी प्रोग्राम की बात करें चाहे पीजी प्रोग्राम की बात करें, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज होते हैं। केवल ऐसा नहीं है कि यूजी में हम बोले इंजीनियरिंग होता है और या पीजी में केवल एमसीए होता है। यूजी में इंजीनियरिंग, लॉ एंट्रेंस है ना, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्स होते हैं। लोग बीए करते हैं, बीकॉम करते हैं, अलग-अलग कोर्सेज को करते हैं, वो सब सारे कोर्सेज हैं यहाँ पर। और ऐसे ही पीजी में भी बहुत सारे कोर्सेज, कोर्सेज यहाँ पर मिलेंगे आपको। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये इस तरह का एक नोटिफिकेशन ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको दिखेगा जब आप ओपन करेंगे, जिसको मैंने डिटेल में समझाने की कोशिश की है। सबसे पहले बात करते हैं joint entrance examination JEE. JEE mains के लिए 24 सेशन का, 1 सेशन का कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यानी सीबीटी जो है 24 जनवरी से फर्स्ट ऑफ फरवरी, यानी जो बच्चे ट्वेल्थ अपेयरिंग है या ट्वेल्थ पास आउट हैं और जेईई के लिए फेज 1 को एग्जाम देने चाहते हैं उनको 24 जनवरी से 1 फरवरी के बीच में एग्जाम होगा। अब कल बच्चों के साथ या कई बार बच्चे पूछते हैं कि सर इनका एग्जाम फॉर्म कब आएगा, तो मैं आपको बता दूं कि ये डेट आ गई है, तो 2 महीने 3 महीने पहले लगभग, मतलब नवंबर दिसंबर से आप मान के चलिए कि आपको एग्जामिनेशन फॉर्म भी मिलेंगे, फिल करना होगा। और जेईई मेंस 2 सेशन जो है वो होगा 1 अप्रैल से 15 अप्रैल के बीच में, यानी ये जो सेशन है पहला ये जनवरी सेशन है और सेकंड सेशन आफ्टर 12th exam होगा। कुछ इस ढंग से ही डिजाइन किया जाता है कोर्स। तो अक्सर आपने देखा होगा कि जो बच्चे ड्रॉपर्स होते हैं वो फेज 1 को ज्यादा फोकस करते हैं और जो बच्चे ट्वेल्थ अपेयरिंग स्टूडेंट होते हैं उनका फेज 1 देते तो हैं पर फेज 2 में क्योंकि वो ट्वेल्थ एग्जाम से फ्री हो जाते हैं तो और ज्यादा फोकस होकर देते हैं। पर मेरा सजेशन पर्सनली ये है कि ये दोनों ही एंट्रेंस देने चाहिए क्योंकि इन दोनों के बेस्ट स्कोर को ही कंसीडर किया जाता है। और जब आप फेज 1 देते हैं, सेशन 1 देते हैं, तो उसमें जो भी आपसे कमियां रही हैं, भले आपके कुछ टॉपिक कम हुए कोई बात नहीं, पर आप उसको इंप्रूवमेंट कर सकते हैं सेकंड फेज में। अब बात करते हैं नीट की।
नीट यूजी का जो प्रोग्राम है वो है फिफ्थ ऑफ मई को, राइट। नीट पीजी, नीट यूजी का जो प्रोग्राम है वो फिफ्थ ऑफ मई को है, इसका मतलब इसके भी एग्जाम मार्च तक आ जाने चाहिए। इसके अलावा बात करते हैं common university entrance test UG, right. Common entrance, common university entrance test का मतलब है कि यूनिवर्सिटी में जो बहुत सारे प्रोग्राम्स होते हैं, इंक्लूडिंग प्राइवेट यूनिवर्सिटीज जो होती हैं, जो कि इंजीनियरिंग या अलग-अलग कोर्सेज रन करती हैं, या फिर जो सेमी गवर्नमेंट होती हैं, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज होती हैं, और डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज के लिए जो भी कोर्सेज में आप इंटरेस्ट रखते हैं उन सभी कोर्सेज के लिए सीयूटी एक कॉमन एग्जाम है, जिसको कि आप देके ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट होते हैं, ये ट्वेल्थ या ट्वेल्थ पास वाले बच्चे जो कि यूजी में जाना चाहते हैं, ग्रेजुएशन करना चाहते हैं, उनके लिए जो एग्जाम होगा वो 15 मई से 31 मई के बीच में होगा, यानी आफ्टर ट्वेल्थ एग्जाम ही होगा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसका मुझे लगता है मार्च तक फॉर्म आ जाएंगे। अब बात करते हैं common university entrance test PG. PG मतलब ग्रेजुएट प्रोग्राम, मतलब ग्रेजुएट के बाद आफ्टर ग्रेजुएट यानी पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम की बात कर रहे हैं। और पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम में जैसे एक एमसीए हो गया, एमबीए हो गया, एमए हो गया, और ऐसे कितने कितने तरह के कोर्स होते हैं आप सब जानते हैं। करीब करीब 100 से 200 के बीच बीच में कोर्सेज होते हैं। सभी कोर्सेज के लिए सीयूटी ने यूजी और पीजी प्रोग्राम लॉन्च करके कई हद तक कई सारे प्रोग्राम, कई सारे बच्चों की प्रॉब्लम्स को खत्म किया। तो अब हम बात करते हैं common university entrance test PG, जो कि जो कि कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, जो 11 मार्च से 28 मार्च के बीच में होगा। यानी अगर इसका एग्जाम 11 मार्च से 28 मार्च के बीच में है तो इट मीन्स कि जनवरी, दिसंबर एंड या जनवरी में इसका नोटिफिकेशन फॉर्म ये सब आ जाएंगे। तो आप लोग जो कि पीजी प्रोग्राम के लिए इंटरेस्टेड हैं वो लोग ध्यान रखें कि आपको एक तरह से मार्च में ही एग्जाम देना है, तो अपनी तैयारी अभी से रखिए जिससे कहीं प्रॉब्लम ना आए। अगर हम मार्च के बात करें तो हमारे पास लगभग 6 मंथ का समय है। 6 मंथ में अपने आप को तैयार करना है और किस ढंग से तैयार करना है, जिस भी पीजी कोर्स में आप जाने वाले हैं उसके सिलेबस को देखिए, लास्ट 2 ईयर के पेपर्स को सॉल्व करिए और अकॉर्डिंग टू पेपर अपनी प्रिपरेशन करिए, क्योंकि इसमें एक पैटर्न होता है कि फर्स्ट सेक्शन में 25 क्वेश्चन, सेकंड सेक्शन जो है वो आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड होता है, फर्स्ट सेक्शन जो है वो जनरल होता है जिसमें कुछ जनरल इंग्लिश के क्वेश्चंस, फिर एप्टीट्यूड के क्वेश्चंस, जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस। तो आप अकॉर्डिंग टू कि किस कोर्स में जाना चाहते हैं, क्योंकि जनरल सेशन है, यूजी नंबर 1 यूजी और नंबर 2 पीजी। यूजी में जाना चाहते हैं तो यूजी से रिलेटेड जिस कोर्स में जाना चाहते हैं, मान लीजिए आपका 11th 12th जो है वो साइंस ग्रुप से, तो आप मोस्ट प्रोबेबल इंजीनियरिंग में जाएंगे, पर आपका कॉमर्स है तो हो सकता है आप लॉ में या सीए इस तरह के किसी कोर्सेज में जाएंगे, हो सकता है आपका आर्ट्स हो तो आर्ट्स से रिलेटेड कोई कोर्स करेंगे। और अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं, ड्यूरिंग ग्रेजुएशन या आफ्टर ग्रेजुएशन आप पीजी प्रोग्राम के लिए जाएंगे तो अकॉर्डिंग टू पीजी प्रोग्राम आप अपने आप को प्रिपेयर कर सकते हैं। तो ये प्री रिलीज बहुत इंपॉर्टेंट है, नोटिफिकेशन इंपॉर्टेंट है, जिससे कि आप अपने समय रहते हुए प्रिपरेशन करें। और याद रखिए एक और कोर्स है यूजीसी नेट, इसका भी एग्जाम जो है वो 10 जून से 21 जून के बीच में होगा। तो मेरा आज के सेशन का मेन पर्पज ये था कि nda ने जो हाल में ही प्रेस रिलीज डिक्लेयर की है उसके अकॉर्डिंग ये छह एग्जाम की मंथ ऑफ एग्जाम दिए हुए हैं। एग्जैक्ट डेट आपके कोर्स के अकॉर्डिंग वो सब जब आप फॉर्म भरेंगे और उसके बाद जब आपके पास एडमिट कार्ड आएगा तो जब पता चलेगा। तो ध्यान रखिए, कई बार आप ये, क्योंकि मुझे पता है जब आप ये सेशन देखेंगे तो सबसे पहले सर एग्जाम फॉर्म कब आएगा, हम हमारा जो एग्जाम है, हम जिस कोर्स को ऑप्ट कर रहे हैं उसकी डेट क्या होगी, ये सब चीजें जब फॉर्म रिलीज होंगे और हो सकता है उस समय भी ना आए जब एक्चुअल में एडमिट कार्ड आए, क्योंकि ये इतनी लंबी डेट का एक पर्पज होता है। देखिए जेई में कोई दिक्कत नहीं है, जेई सेशन वन की बात करें जेई सेशन टू, ये फिक्स हो गया। पर अगर हम बात नीट में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर अगर हम बात करें कॉमन यूनिवर्सिटी एग्जाम यूजी, तो ये 15 मई से 31 मई इसलिए दिया कि आप जो भी यूजी में कोर्स करने वाले उसकी एग्जाम डेट इनमें से कोई बीच में पड़ेगी। सिमिलरली अगर आप पीजी में जा रहे हैं तो 11 मार्च से 28 मार्च का रीजन ये कि आप जिस भी पीजी कोर्स में जा रहे हैं उससे रिलेटेड एग्जाम की डेट आपको एडमिट कार्ड के समय पता चलेगी, पर आपको मंथ पता है और इस ड्यूरेशन के बीच में होगा तो आप अपने आप को तैयार कर सकते हैं। तो आप ध्यान रखिए। और फिर भी मैं आपको बोलूंगा जो मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी है वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको ऑफिशियल वेबसाइट www.nta.ac.in पे मिलेगी, क्योंकि मेरा हमेशा मानना है कि कभी भी कुछ चेक करो, आप जैसे ही सीयूटी लिखेंगे आपको बहुत सारी अनऑफिशियल वेबसाइट भी मिलेगी, कई बार वहां मिसगाइड हो जाते हैं। तो मेरा पर्सनल सजेशन है कि आप जिस भी कोर्स में जाने वाले हैं आप ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइए, वहां पर आप जो डिटेल इंफॉर्मेशन देखेंगे उससे आपके अंदर एक सेटिस्फैक्शन भी रहेगा और कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। ये मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी है। अब आप अपने आप को, अगर आप सीयूटी एग्जाम देने वाले हैं तो इस ढंग से अपने आप को प्रिपेयर कर लीजिए। ऑब्वियसली जो बच्चे जेई देने वाले हैं उनको तो पहले से पता ही है, पर आप अपने जेई के लिए या आप अपने यूनिवर्सिटी एग्जाम के लिए या पीजी में लाइक एमबीए, एमसीए जो भी कोर्सेज में आप जाने वाले हैं उसके लिए अपने आप को मेंटली फिजिकली आप तैयार करिए और किस ढंग से अगले छह महीने प्रिपरेशन करना है उसका एक मास्टर प्लान बनाइए और उस ढंग से आप एक्शन लीजिए। Thank you and all the best.